तो चलिए स्टूडेंट, एक लेटेस्ट अपडेट और एक नोटिफिकेशन हमारे पास आई है जो कि तीन चार दिन पहले ही NIELIT ने इसको अपडेट कर दिया था। आ, वीडियो मैंने बनाई नहीं थी क्योंकि थोड़ी सी अपडेट जो है आपके हित में है भी और बहुत से बच्चों के हित में नहीं भी है, लेकिन आपको ये अपडेट पता होनी चाहिए, ठीक है। और साथ ही एक और मेजर चेंजमेंट किया है NIELIT ने, बी लेवल का जो सिलेबस है उसको भी NIELIT ने चेंज कर दिया है। तो उसके लिए एक मैं अलग से सेपरेट वीडियो आपको दूंगा, पूरा कंप्लीट एक्सप्लेन करूंगा बी लेवल में क्या क्या चेंजमेंट हुए हैं और उसको कैसे आप कर सकते हैं और कैसे आप पेपर होगा, क्या चीज़ें हैं, उसके बारे में आपको अलग से बी लेवल सिलेबस की आपको वीडियो देंगे, जो कि चेंजमेंट कर दिया गया है रिवाइज सिलेबस फाइव के अनुसार। अभी तक जो बी लेवल का पेपर होता था रिवीजन फोर के अनुसार होता था, तो उसकी अलग से वीडियो मिलेगी। अभी जो नोटिस आई है वो कुछ इस प्रकार से अगर आपको दिखाएं तो public notice recording conducting of examination for awareness in computer concept, ACC का जो कोर्स होता था NIELIT के माध्यम से, उसमें कुछ चेंजमेंट किया गया है। तो इससे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो NIELIT कोर्स आपको प्रोवाइड करवाता है। स्टूडेंट जोन में जाके कोर्स में डिजिटल लिटरेसी कोर्स पे हम लोग चलते हैं, यहाँ पे आपको सारे कोर्स दिखाई देंगे, ठीक है। तो देखिए ये जो NIELIT के माध्यम से बेसिक जो कोर्स होते थे, जिसमें कि पहला कोर्स है ACC awareness in computer concept, BCC basic computer concept, triple C, triple C plus और ECC। तो ये वाला जो कोर्स होता था पहले, इसमें आपको सिर्फ फॉर्म भरने के साथ ही सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड कर दिया जाता था ऐसे अवार्डेड के रूप में, ठीक है। तो अभी जो इसमें नोटिस है कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं, पब्लिक नोटिस यहाँ पे भी जारी कर दी गई है। और साथ ही अगर मैं आपको दिखाऊं, होम पे यहाँ पे जाएंगे, पहले वाले लिंक पे आपको करना है क्लिक, और यहाँ पे जो नोटिफिकेशन विंडो होती है व्यू मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखा देते हैं किस तारीख को ये अपडेट की गई थी और कब से ये लागू होगी, ठीक है। ये आपको दी गई थी 27 दिसंबर को, तो देख लेते हैं। तो being a certificate body NIELIT is awarded awarding certificate to the student under different non formal course आपके जो होते हैं O A B C level के, जो कि और साथ ही डी एल सी के जो कोर्सेज है, डी एल सी आपके जो यही वाले हैं triple C, B C C, E C C, ठीक है, जो कि ये आपके लाइक बी सी सी सारे होते हैं। और साथ ही इसमें एक ए सी सी का भी कोर्स होता था, ठीक है। तो जिसको करने के साथ ही इसका जो भी एग्ज़ाम वगैरह होता, साथ ही आपको सर्टिफिकेट मिल जाता था। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट से होते हैं, मान लीजिए एडमिशन लेते थे, तो वहाँ पे आप आपको सिर्फ क्या करना होता था, एक असेसमेंट और इसमें बेसिकली आपको एक सबमिशन करना होता था एफिडेविट का। एफिडेविट आप पार्टिसिपेशन के लिए सबमिट करते थे इंस्टीट्यूट में, और इसमें जो आपको है टू हंड्रेड रुपये फ़ीस लगती थी और आपका जो है सर्टिफिकेट आपको दे दिया जाता था बिना एग्ज़ाम कराए।
अभी जो है इसको एक पर्टिकुलर ऐसे मॉड्यूल के रूप में, आप ऐसे ऐसे कोर्स के रूप में NIELIT ने इसको दे दिया है कि एसीसी भी एक कोर्स है अब यहाँ पे, जिसका कि कंडक्टिंग होगा एग्जामिनेशन सेम जैसे आपका ट्रिपल सी का होता है। साथ ही आपको एग्जामिनेशन देने जाना पड़ेगा, रिजल्ट आएगा, उसके बाद ही आपको सर्टिफिकेट इशू होगा। तो अभी जो फीस थी यहाँ पे वो दो सौ रुपये थी बिना एग्जाम दिए वाली, जो आपको इंस्टीट्यूट से सिर्फ एफिडेविट सबमिट करने के साथ आपको प्राप्त होता था, ठीक है। अब यहाँ पे इसको जो है बीसीसी से ऐड कर दिया गया है, जैसे कि बीसीसी में होता है, तो ACC is the subset of BCC यहाँ पे लिखा गया है। It was dedicated after due deliberation by the competent authority, ठीक है, जो भी अथॉरिटीज़ है NIELIT की, उसके द्वारा इसको अप्रूव करा के ये आपका जो सिमिलर कोर्स है बीसीसी के बीसीसी एग्जाम के द्वारा आपको कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया examination is conducted remote proctored mode, ठीक है, यहाँ पे देखिए सब लिखा हुआ है, वही जैसे आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन होते हैं, ठीक है। हैंस और ये कब से लागू हो रहा है, एक जनवरी 2023 से आपका होगा। इसमें कि पहले आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म इसका अप्लाई करना पड़ेगा, जो कि पोर्टल आपका student dot NIELIT dot G O V dot in है, और इसमें रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पे करनी पड़ेगी और इसका एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपको इसका सर्टिफिकेट प्राप्त होगा। तो कैंडिडेट जो भी हैं will register कर सकते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर से, और जो इशू सर्टिफिकेट पर पार्टिसिपेशन ओनली। तो जो भी इसके लिए पार्टिसिपेट करेंगे अभी इकतीस दिसंबर 2022 से पहले, उनको सर्टिफिकेट भी मिलेगा ऐसे पार्टिसिपेंट। और इसको पूरी तरह से अप्लाई करने के लिए आपको सेम जाना है अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पे, और यहाँ पे क्लिक करना है एसीसी का, देखिए ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, ठीक है। और साथ ही अगर यहाँ पे दिखाया जाए इसका सिलेबस भी मैं अभी आपको दिखा दूंगा, और एग्री पे क्लिक करते हैं और ये देखिएगा यहाँ पे अभी जो इन्होंने ऑप्शन ऐड कर दिया है वो डायरेक्ट और इंस्टीट्यूट दोनों का यहाँ पे ऐड कर दिया है, पहले नहीं था। ये देखिए डायरेक्ट और इंस्टीट्यूट दोनों का ही ऑप्शन है, तो अब आप इसको डायरेक्ट भी इजली कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे अभी एग्जामिनेशन फॉर्म वगैरह नहीं ओपन हो रहा तो समझ लें अभी वो साइट अभी ठीक नहीं, यानी कि इसको भी अपडेट नहीं किया गया, तो थोड़े दिन वेट कर लें, उसके बाद ही इसको अप्लाई करें। बेसिकली एक तरह से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है इसमें, ठीक है। तो अब ये फॉर्म यहाँ से आप इसको करना है आपको अप्लाई, हम इसको करते हैं बैक यहाँ से, ठीक है। और इसका जो सिलेबस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम चलते हैं, सिलेबस इसका देख लीजिए कितना इजी है, ठीक है। अगर आप करना चाहते हैं कर सकते हैं ऐसे कंप्यूटर कोर्स के रूप में। तो ये देखिए डाउनलोड सिलेबस पे हम क्लिक करते हैं, इसका सिलेबस आपको दिखा देते हैं, थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं। सिंपल सा है, same as B C C triple C के तरीके है, ठीक है। ये देखिए नौ घंटे का आपका बेसिकली ग्यारह घंटे का टोटल जो कोर्स है बीस घंटे का है। नौ घंटे थ्योरी है और ग्यारह घंटे आपका प्रैक्टिकल है। सेम वही होगा लिब्रे ऑफिस इसमें आपका होगा। चैप्टर वन में इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर है, ठीक है, वही इनपुट आउटपुट प्रोसेसिंग, माउस वगैरह। चैप्टर टू में ऑपरेटिंग सिस्टम्स है, उसके बाद है create edit and format document यानी कि वर्ड प्रोसेसिंग हो जाएगा। उसके बाद आपका इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट वगैरह है, ठीक है, तो वही वही है सेम, कोई ज़्यादा इसमें कठिन नहीं है। हाँ, इसमें एक्सेल को देखिए उन्होंने ऐड नहीं किया है, ठीक है, बहुत ही बहुत ही सिंपल है, सिर्फ वर्ड प्रोसेसिंग पे ही इसमें काम आपका कराया जा रहा है। और फाइनेंशियल ई गवर्नेंस जो आपका बैंकिंग का चैप्टर टॉपिक है वो है, यानी कि इसमें से एक्सेल और पावर पॉइंट जो है इसमें से हटा दिया गया है, यानी एक्सेल कह सकते हैं या लिब्रे ऑफिस कल कह सकते हैं, ये दोनों चीज़ें इसमें से हटा के इन्होंने सिर्फ सिर्फ और इसमें एम एस वर्ड को लिखा है। तो एकदम बेसिक अगर सीखना चाहते हैं वो आप इसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है इसमें एक मेजर चेंजमेंट नोटिस इसकी, और साथ ही इसके साथ बहुत सारे और भी कोर्सेस हैं NIELIT जो प्रोवाइड कराता है, अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसी में इसका लिंक जो है यहाँ पे आपको मिल जाएगा, अप्लाई ऑनलाइन वाले पे सारे मिल जाते हैं, लेकिन इंस्टीट्यूट से वो कोर्स आपके होते हैं, ठीक है। तो thank you for watching.